हेलो गाइस, मैं खुशी आपका स्वागत करती हूँ the news talk channel में। पति पत्नी बनकर होटल में ठहरे नाबालिग कपल, बॉयफ्रेंड ने थप्पड़ मारा तो लड़की ने दे दी जान। चलिए हम आप लोगों को बताते हैं ये हैरान कर देने वाला मामला। मेरे साथ लास्ट तक जुड़े रहिए, चैनल को जरूर सब्सक्राइब कीजिए, बेल आइकन को दबाइए, इस वीडियो को Like कीजिए, शेयर कीजिए। यहाँ पर पुलिस वालों को दो चीजों का डाउट है, एक तो घर वालों के ऊपर और उसी दौरान ही बॉयफ्रेंड के ऊपर। चलिए हम आप लोगों को ये पूरी गुत्थी बताते हैं कि आखिरकार ये पूरा मामला क्या है और आप लोग अपनी समझ बूझ से कमेंट जरूर कीजिए पूरी अपडेट जानने के बाद। ये जो पूरा मामला है मध्य प्रदेश के उज्जैन से आ रहा है। आप लोगों को पता है कि काफी सारे लड़का लड़की जो है वो एक्चुअली में कम उम्र में ही प्यार में पड़ जाते हैं और उसी दौरान ही काफी बड़े बड़े कदम भी उठा लेते हैं, घर से भाग भी जाते हैं और नकली प्रमाण पत्र बना के वो कहीं पर ठहर भी जाते हैं। इसी दौरान ही आज ये जो हमारे सामने मामला आ रहा है ये नाबालिग कपल को लेके है, जो कि मध्य प्रदेश के उज्जैन से है। वहां पर एक नाबालिग कपल जो है एक होटल में ठहरा और उसने नकली प्रमाण पत्र भी दिया और अपने आप को पति पत्नी ठहराया। इसी बीच में लड़की ने जो है होटल की विंडो से कूद के जान दे दी तीसरी मंजिल से। और उस दौरान पुलिस वहां पर मौके पर पहुंची और पहुंचने के बाद वहां पर केस दर्ज किया गया है बॉयफ्रेंड के ऊपर और उसी दौरान ही होटल कर्मचारियों के ऊपर, क्योंकि उन्होंने नाबालिग लड़का लड़की को जो है इस यहाँ पर रूम दिया और उस दौरान ही उनके होटल में जो है इस नाबालिग लड़की ने कूद के जान दे दी है। इसी दौरान ही उस लड़की का नाम किशोरी बताया जा रहा है। किशोरी जो है वो एक्चुअली में विवाहित जोड़े की तरह उज्जैन में एक होटल में अपने बॉयफ्रेंड के साथ रह रही थी। इसी बीच में आजू बाजू में भी काफी सारे लोग रह रहे थे और पुलिस वालों ने काफी सारे लोगों से पूछताछ की। पूछताछ में काफी सारे खुलासे सामने निकल के आए। बताया जा रहा है कि काफी सारे लोगों ने ये चीज बताया कि यहाँ पर एक लड़का आया था और यहाँ पर दोनों लड़कों के बीच में काफी ज्यादा मारपीट और काफी ज्यादा लड़ाई झगड़े का साउंड आया और उसके बाद जो है वो लड़की ने एक्चुअली में विंडो से कूद के जान दे दी। और ये भी सारे सारे खुलासे जो है सामने निकल के आए हैं। ये भी चीज बताई जा रही है कि लड़की को शक था अपनी गर्लफ्रेंड के ऊपर, अपनी यानी कि उन्होंने नाबालिग को अपनी पत्नी बनाया था, तो उसके ऊपर शक था उसके बॉयफ्रेंड के ऊपर कि इन दोनों के अवैध संबंध चल रहे हैं, जिसके कारण उसने होटल में बुला के उन दोनों के बीच में बात की और उसके दोस्त के सामने उसने थप्पड़ मार दिया, जिसके बाद लड़की काफी ज्यादा गुस्सा हुई और उसने अपनी जान ले ली और उसने विंडो से कूद के अपनी जान ले ली। और उसी दौरान ही ये सुसाइड केस जो है वो सामने आया। अभी बताया जा रहा है कि होटल के काफी सारे कर्मचारियों को गिरफ्तार कर लिया गया है, इस लड़के को गिरफ्तार कर लिया गया। और हैरानी की बात यह है कि लड़की के और लड़की के परिजनों को यह पता ही नहीं है कि वो उज्जैन में एक होटल में थे। और तो और लड़का लड़की इतने दिन से गायब थे, ना लड़की के परिवार वालों ने कोई रिपोर्ट दर्ज करवाई, ना लड़के के परिवार वालों ने कोई रिपोर्ट दर्ज करवाई। अभी आप बताइए आपकी समझ क्या बोलती है, जरूर कीजिए कमेंट। इसी के साथ मैं लेती हूँ इजाजत, नमस्कार।